Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today computer GK. आज हम लोग कंप्यूटर के सामान्य ज्ञान जानेंगे। यहाँ से जो टॉपिक होगा वो होगा लैंग्वेज ऑफ कंप्यूटर। आप वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर आप kvs, ठीक है, या nvs, इसके साथ साथ एसएससी, इसके साथ साथ बैंकिंग और यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं तो बेशक ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज हम लोग जान लें कि कंप्यूटर की भाषा यानी लैंग्वेज ऑफ कंप्यूटर कितने वर्गों में से बांटा गया, क्लासिफिकेशन कितने वर्गों में से किया गया है, इसे हम लोग गौर करेंगे। तो सबसे पहला आता है मशीन कोड लैंग्वेज, सेकंड में आता है असेंबली कोड भाषा, असेंबली कोड लैंग्वेज, थर्ड में आता है हाई लेवल लैंग्वेज। तीन तरह की भाषाएं यहाँ यूज़ की गई हैं, machine code language, assembly code language, इसके साथ साथ हाई लेवल लैंग्वेज। आप आगे जान लें आगे क्या है। अब सबसे पहले एक एक करके हम लोग जानेंगे कि कौन-कौन सी भाषाएं, लैंग्वेज जो है वो कंप्यूटर की कैसी हैं। तो सबसे पहला आता है मशीन कोड लैंग्वेज यानी मशीन कोड लैंग्वेज। इस भाषा में प्रत्येक आदेश को दो भाग होते हैं, एक होता है ऑपरेशन कोड और दूसरा होता है लोकेशन कोड। इन दोनों को जीरो से वन के क्रम में ग्रुपिंग किया जाता है, समूहित कर व्यक्त किया जाता है। कंप्यूटर के आरंभिक दिनों में प्रोग्राम द्वारा कंप्यूटर के आदेश देने के लिए जीरो से वन के विभिन्न क्रमों का प्रयोग किया जाता था। यह भाषा समयग्राही थी, जिसके कारण असेंबली और उच्च स्तरीय भाषाओं का प्रयोग किया जाने लगा। तो आप क्या समझे, मशीन कोड जो भाषा है वो दो प्रकार की भाषा होती है, ऑपरेशन कोड होता है, एक लोकेशन कोड होता है। जो कंप्यूटर एडॉप्ट करता है वो जीरो से वन को एडॉप्ट करता है। अलग-अलग जो स्टेप्स होते हैं कंप्यूटर के, यानी कमांड होते हैं कंप्यूटर के, वो जीरो से वन या एक हाई लेवल लैंग्वेज होता है। ओके, आप आगे जान लें। अब आता है असेंबली लैंग्वेज, इसे भी आप गौर करें। असेंबली लैंग्वेज क्या होता है? इस भाषा में याद रखे जाने लायक कोड का प्रयोग किया जाता है, जिसे नोमेनिक कोड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नेमोनिक कोड, ठीक है। जैसे एडिशंस, एड, सब्सट्रैक्शंस यानी सब, जंप, जेएमपी लिखा। परंतु इस भाषा का प्रयोग एक निश्चित संरचना वाले कंप्यूटर तक ही सीमित होता है। अतः इन भाषाओं को निम्न स्तरीय भाषा कहा जाता है। यानी इसमें आप ऐड कैसे करेंगे, सब्सट्रैक्ट कैसे करेंगे, आप जंप कैसे करेंगे, ये सब असेंबली लैंग्वेज से आपको पता चल जाता है। और इसे हम क्या कहते हैं, नेमोनिक कोड भी कहते हैं। और ये कैसी भाषा है, लो लेवल कंप्यूटर का यह लैंग्वेज है। ओके, आगे जान लें। अब आता है उच्च स्तरीय भाषा है, हाई लेवल लैंग्वेज। अब यह हाई लेवल लैंग्वेज क्या होता है, इसे भी आप समझ लें। हाई लेवल जो लैंग्वेज होते हैं, उच्च स्तरीय भाषाओं के विकास का श्रेय आईबीएम कंपनी को जाता है। फ्रॉटॉन यानी फ्रॉटॉन नामक पहली उच्च स्तरीय भाषा का विकास इसी कंपनी के प्रयास से हुआ। इसके बाद सैकड़ों उच्च स्तरीय भाषाओं का विकास हुआ। ये भाषा मनुष्य के बोलचाल और लिखने में प्रयुक्त होने वाली भाषाओं के काफ़ी करीब है। देखिए, जो हाई लेवल लैंग्वेज होता है वो कौन, किस कंपनी ने हाई लेवल लैंग्वेज को आ, मतलब इंक्रीज किया, तो वह है आईबीएम। उसका नाम क्या है, फ्रॉट्रॉन। फ्रॉट्रॉन क्या है, एक हाई लेवल लैंग्वेज है। और इसके बाद सैकड़ों बहुत से हाई लेवल लैंग्वेज आए, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले कौन आया तो फ्रॉटॉन आया। और ये क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज है। ओके, आगे जान लें आप। अब आता कुछ उच्च स्तरीय भाषाएं निम्न है, इसे भी आप गौर करें। पहला आता फ्रोटॉन। कंप्यूटर की इस भाषा का विकास आईबीएम के सौजन्य से जे डब्ल्यू बेकस ने 1957 में किया था। इस भाषा का विकास गणितीय सूत्रों को आसानी से और कम समय में हल करने के लिए किया जाता है। यानी फ्रोटॉन। अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, कुछ माने सम हाई लेवल लैंग्वेजेस, जिसमें पहला स्थान आता है फ्रोटॉन का। कंप्यूटर की इस भाषा का विकास किसमें, किसने किया, आईबीएम ने किया। और कौन ऐसे वैज्ञानिक थे यानी जिन्होंने कंप्यूटर की इस भाषा के विकास में योगदान दिया, उनका नाम था जे डब्ल्यू बेकस। 1957 में उन्होंने इसका विकास किया। आप आगे जान लें। अब आता है कोबोल। अब ये कोबोल क्या है, इसे कोबोल वास्तव में कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। इस भाषा का विकास व्यावसायिक हितों के लिए किया गया है। इस भाषा की संक्रिया के लिए लिखे गए वाक्यों के समूह को पैराग्राफ कहते हैं। सभी पैराग्राफ मिलकर एक सेक्शन बनाते हैं और सभी सेक्शन मिलकर एक डिवीज़न बनाते हैं। इसे आप गौर करेंगे कि कोबोल क्या होता है। कोबोल एक बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज का एक शॉर्ट नेम है और इसका विकास जो हुआ था वह बिजनेस जो हित है उसके लिए किया गया था। इस भाषा की संक्रिया के लिए समूह को पैराग्राफ में प्रयोग किया जाता है और जो पैराग्राफ होते हैं एक सेक्शन बनाते हैं और सेक्शन जो होते हैं वो डिवीज़न बनाते हैं। ओके, आप आगे जान लें। ओके, आगे पार्ट टू की वीडियो में लाऊंगा और इसके भाषाओं को आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।